बॉलिवोड एक्टरस आल्या भट ने जून महीने के दूसरे हफ़ते में ही बता दिया था कि उनकी फिल्म जिगरा कब रिलीस होगी ऐसे में सूर्या और बॉबी देवल स्टार और फिल्म कंगुवा की रिलीस जेट का भी ऐलान कर दिया गया है ऐसे भी दोनों में जबर्दस क्लैश देखने को मिलेगा चलिए बात करते हैं इस वीडियो में कि ये दोनों मूवी आपस में किस दिन भीडने वाली है प्लीज सब्सक्राइब तो आर चैनले सो हेलो एंड वलकम गाइज मैं हूँ कूमल और आप देख रहे हो स्टूडियो अड़ा सूर्या स्टारर फिल्म कंगुआ साल की मच अवेटेड फिल्मों में से एक है टीजर में इसकी रोमालचक और विशाल दुनिया की जलक दिखाई गई है जिसमें सूपरस्टार सूर्या को एक सक्तिशाल योध्धा और बोविदेवल को विलन के रूप में दिखाया गया है दोनों को पहले ऐसे कभी ने देखे जाए पर फैंस के बीच इस मूवी को लेकर एक अलग ही जोज देखने को मिल रहा है फिल्म से जुड़े इन सभी अपडेट्स ने ओडियंस के बीच एकसाइटमेंट को बढ़ा दिया है और ऐसे में अब मेकर्स ने आखिरकार फिल्म की रिलीज देट की अनौशमेंट कर दी है बताया गया है कि फिल्म को दुनिया भर में 10 अक्टूबर 2024 को रिलीज किया जाएगा नए पोस्टर के साथ कंग्वां के मेकर्स ने रिलीज डेट को लेकर एक बड़ा ऐलान किया गया है 10 अक्टूबर 2024 को रिलीज होने वाली इस मूवी को लेकर हर कोई excited है मगर आल्या भट और वेदांग रेना स्टारर फिल्म जिगरा भी 11 अक्टूबर को थेटर्स में उतारी जाएगी दोनों ही दो अलग जोनर की मूवी है जिसके अपने अपने फैन बेस है ऐसे में इनका क्लैश होना निश्चित है कंगवा इस साल की सबसे बड़ी और सबसे महेंगी फिल्म है 350 करोर से जादा के बज़र्ट के साथ ये पुषपा, सिंखम और कई दूसरी बड़ी फिल्मों से भी बड़ी है फिल्म की शूटिंग अलग-अलग कौंटिनेंट्स के साथ अलग-अलग देशों में की गई है मेकर्स की दिमाग में फिल्म के लिए एक अलग धरह का लुक है क्योंकि ये प्री हिस्टॉरिक पीरिड को दिखाने वाली अनौखी फिल्म है मेकर्स ने टेकनिकल डिपार्टमेंट जैसे एक्षन और सिनमेटोग्राफी के लिए होलिवूड एक्सपर्ट को हायर किया है फिल्म में कुल 10 हजार लोगों से भी जादा के साथ शूट किया गया है सबसे बड़ा वोर सिक्वेंस भी है वही करन जोहर के प्रोडक्शन हाउस के साथ मिलकर बनी मूवी जिगरा है जिसे धर्मा प्रोडक्शन प्रोड्यूस कर रहा है आलिया भट भी जिगरा में अलग वोमिका में दिखाए देगी इसमें भाई बेहन की अनोखी कहानी देखने को मिलेगी आलिया बड़ी बहन और विदाम छोटे भाई के रोल में होंगे हाला कि इसकी रिलीज डेट 13 जून को ही आ गई थी और अब सूरिया की मूवी ने भी जानते हुए 10 अक्टूबर चुना है तो अब देखते हैं कि दोनों मूवी आपस में भीड़ेगी या किसी मूवी की रिलीज डेट चेंज हो जाएगी और आप किस मूवी के लिए एकसाइटेड हैं वो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शियर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना थैंक यू